ओके हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब। मैं हूं वीसी और आप देख रहे हैं Born to Invest YouTube channel. आज जो हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं वो क्या है कि कल के लिए कौन से हमारी इंट्राडे वॉच लिस्ट होगी, कौन से स्टॉक बाइंग के लिए होंगे, कौन से स्टॉक सेलिंग के लिए होंगे। तो अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसी वीडियो हर रोज हर दिन लेते आते हैं। और जो बाजू में घंटे वाला बटन है उसे जरूर दबा दीजिए, जिसको आपको हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो कल की वॉच लिस्ट देखे उससे पहले हमने आज की जो वॉच लिस्ट थी उसने कैसा परफॉर्म किया वो देख लेते हैं। तो ओ एन जी सी हमारे क्या है कि बाइंग साइड में था, लेकिन ये ओपन होते ही रेड में चला गया। बाद में इसमें ना तो प्रीवियस डे का हाई ब्रेक कर पाया। तो ओ एन जी सी हमारे बाइंग लिस्ट में था, लेकिन हम उसमें कुछ कर नहीं सके। इन सिंपल हमारा उसमें ट्रेड एक्टिव नहीं हुआ। बाद में हमारा था I T C, I T C भी हमारे बाइंग लिस्ट में था, लेकिन उसमें भी कुछ नहीं हुआ। देख लेते हैं चार्ट पे क्या, तो जो पहले कैंडल है उसका हाई ही नहीं ब्रेक कर पा रहा है, तो तब तक आप मानोगे भी नहीं है ना ये इसमें बाइंग आ सकती है वगैरह। तो नॉर्मल सी बात है, वो क्या है कि एक स्टेबल मोड में पड़ा रहा, तो उसमें भी हमारा कुछ हुआ नहीं था। बाद में हमारा तीसरा स्टॉक है वो पीडी लाइट है। पीडी लाइट देख लेते तो पहली कैंडल पे ही इसने रेड बना दी, तो हो सकता था इसमें हम ट्रेड इधर से कैचअप करते, लेकिन हमने नहीं किया क्योंकि इधर मैं थोड़ा बिजी था, इसीलिए कैचअप नहीं कर पाया। लेकिन एक अच्छा सिग्नल था ये जो रेड कैंडल है ना, अनडिसीजनल टाइप, अगर इसको पांच मिनट पे देखोगे तो एक इधर अच्छा सिग्नल मिला था अपसाइड जाने का, तो इधर से आपने बाइंग की होती तो आपको एक अच्छा प्रॉफिट मिल चुका। देखो कोई भी स्टॉक को अगर आप बाइंग या सेलिंग ले जाते हो तो जब वो बाइंग या सेलिंग के सिग्नल दे तब आपको लेना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि देखो रेड में ओपन हुआ और आपका बाइंग का है तो आप इसमें शॉर्ट करके बैठे हो। नहीं, जब तक वो आपको सिग्नल नहीं देता, आपका बाइंग वाला स्टॉक बाइंग में, सेलिंग वाला स्टॉक सेलिंग में, तब तक आपको एंट्री नहीं लेनी होती है इसमें, समझ गए। बाद में हमारा चौथा स्टॉक था H D F C bank. तो H D F C bank में देख लेते हैं क्या, H D F C bank हमारा सेल लिस्ट में था, लेकिन ये ओपन ही ग्रीन में और बाद में अप चला गया, तो इसमें हमारी कोई एंट्री बनी नहीं थी। तो सिंपल सी बात है, आप जो सोच रहे हो अगर वो स्टॉक उसी दिशा में मूवमेंट देने लगते तब आप उसमें बाय या सेल कर सकते हो। कभी कभी होता है कि हमारी पूरी की पूरी वॉच लिस्ट में से एक भी ट्रेड नहीं लिखता। आज ही देख लो, आज चार स्टॉक थे, उसमें से तीन में तो कुछ हुआ ही नहीं। एक पीडी लाइट था, वो भी थोड़े टाइम बाद इसने सिग्नल दिया। तो आपको जब वो सिग्नल देता है तब आपको कुछ करना है। तो ये हो गई आज की परफॉर्मेंस की बात। अब चलते हैं कल कौन से स्टॉक हमारे बाइंग लिस्ट में होंगे, कौन से स्टॉक सेलिंग लिस्ट में होंगे वो देख लेते हैं। तो पहला जो हमारा स्टॉक होगा वो रिलायंस होगा। रिलायंस क्यों होगा उसके पीछे का रीजन देख लेते हैं। तो रिलायंस में मेरे को एक ट्रायंगल जैसा बनता हुआ दिख रहा है। अगर ये ट्रायंगल का कल ब्रेकआउट देखी या अपर निकल गया, प्रॉपर ब्रेकआउट की बात कर रहा हूँ, फेक ब्रेकआउट की बात मैं नहीं कर रहा। अगर ये प्रॉपर ब्रेकआउट देखे ये अपर निकल गया तब मैं इसमें बाइंग में आऊंगा। बाद में मेरा दूसरा स्टॉक है वो एक्सिस बैंक है। एक्सिस बैंक क्यों है वो देख लेते हैं। तो एक्सिस बैंक भी हाल फिलहाल अपनी रेजिस्टेंस लाइन के पास पड़ा है। अगर ये रेजिस्टेंस लाइन को ब्रेक करके ऊपर निकल जाता है तब मैं इसमें बाइंग आऊंगा, क्योंकि ये रेजिस्टेंस लाइन ब्रेक होने के चांसेस ज्यादा क्यों दिख रहे हैं वो देख लेते। तो देखो एक बार इधर से नीचे आया, दूसरी बार नीचे आया, तीसरी बार भी इधर से नीचे आया, तो हो सकता है इधर इसके अपसाइड ब्रेकआउट के चांसेस ज्यादा हो, क्योंकि अभी ये तीन बार ऑलरेडी वहां जा चुका है।
तो चौथी बार हो सकता है इसको ब्रेक करके ऊपर निकल जाए। जब इसको ब्रेक करके अच्छे से ऊपर निकल जाता है तब हम इसमें बाइंग में आएंगे। बाद में हम एशियन पेंट देख लेते हैं, जो हमारा तीसरा स्टॉक है। एशियन पेंट हमारे बाइंग लिस्ट में वो क्यों है वो देख लेते हो। तो नॉर्मल सी बात है, आपको एशियन पेंट में बहुत सारा डाउनफॉल देखने को मिला है। हम वन आवर्स की बात करें, वन डे पे इतना सारा डाउनफॉल देखने को नहीं मिला है। हम वन आवर्स की बात करें तो उसमें आपको बहुत सारा डाउनफॉल देखने को मिला है। अगर आप फिबोनाची रेशियो निकालो तो आपको फिबोनाची रेशियो के हिसाब से वन आवर्स या पंद्रह मिनट दोनों में सेम ही होता है। वन आवर्स पे भी देख लेते तो वन आवर्स पे आप फिबोनाची रेशियो निकालते हो तो आपको फिफ्टी परसेंट से एक रिवर्सल साइन दिख रहा है। तो हो सकता है ये कल क्या है कि आपको एक अप ट्रेंड में दिखे, क्योंकि ये फिफ्टी से रिवर्सल हो चुका है तो शायद ये अप जाए इधर से, तो इसीलिए मैंने इसको बाइंग में लगाया। अगर मेरे को ये कल बाइंग में कोई अपॉर्चुनिटी देता है तो मैं इसमें बाइंग करूंगा। बाद में चौथा स्टॉक है वो देख लेते हैं कौन सा है। चौथा स्टॉक है वो हमारा बर्जर पेंट है। बर्जर पेंट मैंने क्यों लिया वो देख लेते हैं। तो बर्जर पेंट को जब मैं वन डे के चार्ट पे देखता हूँ तो मेरे को इधर एक अच्छी सी पैटर्न दिख रही है। आप देख रहे हो बर्जर पेंट में एक छोटा सा डाउन ट्रेंड आया, बाद में इधर देखो एक अच्छी वाली ग्रीन कैंडल बनी है और वॉल्यूम भी अच्छा है। मेरे को लग रहा है कि बर्जर पेंट में आपको थोड़ा और ऊपर साइड मूवमेंट देखने को मिल सकता है। तो ये हमारे चार स्टॉक थे, चारों के चारों स्टॉक बाइंग लिस्ट वाले, कोई भी स्टॉक सेल वाला नहीं है कल के लिए। तो वो चार स्टॉक कौन से, रिलायंस है, एक्सिस बैंक है, एशियन पेंट है एंड बर्जर पेंट है। और चारों के चारों बाइंग में, ये मेन बात है। जब आपको ये बाइंग सिग्नल देते तभी आपको लेना है। तो ये हो गया छोटा सा वीडियो कल के लिए हमारी इंट्राडे वॉच लिस्ट के ऊपर। अगर ये वीडियो आपको कहीं से भी अच्छी लगे हो तो प्लीज यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आप लाइक कमेंट करोगे तभी तो हमें मोटिवेशन मिलेगा और हम ऐसे वीडियो आगे लेके आएंगे। सो प्लीज यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा, गुड बाय, जय हिंद।